फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन एनएमसी द्वारा रिलीज किया गया छात्रों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये नोटिफिकेशन आपकी ऑल इंडिया काउंसलिंग और State Counselling से रिलेटेड ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। NEET UG and NEET PG दोनों के लिए ये नोटिफिकेशन है, जो कि एनएमसी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इस नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया है। तो देखिएगा, मैंने यहाँ पर नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। इस नोटिफिकेशन एनएमसी द्वारा रिलीज़ किया गया है। यहाँ पर देखिएगा, government of government medical college institute, ठीक है, central quota in MBBS and post graduate MD MS seat. यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में ये क्लियर हो चुका है, जो नोटिफिकेशन में दिया है कि भाई एनएमसी की द्वारा जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, इससे कंफर्म हो चुका है कि आपकी जो काउंसलिंग है नीट 2021 की ऑल इंडिया कोटा 15% की, वो अभी डिले हो सकती है और वो अभी लेट हो सकती है। आपकी State Counselling जो है वो स्टार्ट भी हो चुकी है। अरुणाचल प्रदेश की फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है और होने के बाद उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो चुका है, जो कोई मैंने कल वीडियो प्रोवाइड करा छात्रों के लिए कराई थी। यहाँ पर देखिएगा, नोटिस में बोला गया है कि it is mandatory for government medical college contribute 15% of MBBS seats and 15% post graduate board, ठीक है, MD MS for all India quota respectively to MCC of DGHS conduction of counselling as per direction of Supreme Court. देखिएगा, ऑल इंडिया कोटा 15% की जो एमबीबीएस बीडीएस की सीट होती है वो ऑल इंडिया कोटा में जाती है, जितने भी कॉलेज हैं उसकी 15% सीट। दूसरा फ्रेंड्स है, यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट की बात की गई है नीट पीजी की, जिसकी 50% सीट जो है वो ऑल इंडिया कोटा को जाती है और 50% सीट जो है स्टेट कोटा को जाती है। लेकिन एमबीबीएस बीडीएस के लिए 15% सीट ऑल इंडिया कोटा को और 85% सीट स्टेट कोटा को जाती है, ठीक है। तो वही यहाँ पर बोला गया है कि यहाँ पर आ, बोला गया है कि जो आपकी सीट है वो 85% पर जो सीट State Counselling में कराई जाती है, तो स्टेट अपनी 85 सीटों पर काउंसलिंग करा सकता है और पोस्ट ग्रेजुएट पीजी में 50% सीट पर अपनी काउंसलिंग स्टेट करा सकता है। लेकिन 85% सीट जो NEET-UG के लिए है उस पर State Counselling करा सकता है, लेकिन 15% सीट ऑल इंडिया कोटा की है उस पर काउंसलिंग नहीं करा सकता स्टेट कोटा, उस पर छोड़ दी जा सकती है। ये इसलिए नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है कि State Counselling ये ना सोच बैठे कि एमसीसी ऑल इंडिया कोटा 15% की काउंसलिंग स्टार्ट नहीं होगी तो हम 100% पर सीट पर काउंसलिंग करा लें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऑल इंडिया कोटा 15% की सीट जो है काउंसलिंग वो है कराई जाएगी। इसलिए एनएमसी ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज करके सभी स्टेट को ये कहा है कि आप अपनी 85% की जो सीट है State Counselling की वो अपनी State Counselling करा सकते हैं, लेकिन 15% सीट जो है उनको छोड़ दीजिएगा जो कि काउंसलिंग अभी होगी। देखिएगा, नीट पीजी के लिए मैं बात करूं तो सुप्रीम कोर्ट में कल इसकी हियरिंग थी, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने 4 वीक का समय दिया है और 6 जनवरी 2021 को रिजर्वेशन ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए इसकी सुनवाई 6 जनवरी 2022 को कराई जाएगी। तो देखना है कि जो NEET-UG के लिए है, कब इसकी सुनवाई होती है, क्या इससे 6 जनवरी से पहले NEET-UG की काउंसलिंग होगी या फिर नहीं होगी, बस मुझे यही बताना था। तो यहाँ कह सकते हैं कि State Counselling स्टार्ट हो सकती है, लेकिन जो ऑल इंडिया कोटा 15% की काउंसलिंग है उसमें अभी डिले हो सकता है, उसमें अभी समय लगा, लग सकता है। तो बस यही इन्फॉर्मेशन थी, और कोई क्वेरी वगैरह हो मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में वीडियो को पूछ सकते हैं। Technical Hindi Guruji YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें हमारी वीडियो की प्रत्येक इन्फॉर्मेशन के लिए।
देखिए फ्रेंड, जिन बच्चों को Unacademy पर पढ़ना है, Unacademy का subscription लेना है, मैं भी Unacademy पर एजुकेटर हूँ, मेरी प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर के Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, जिन बच्चों को Unacademy पर पढ़ना है, अच्छा मार्क्स लाना है, अच्छा स्कोर करना है, तो जो भी बच्चा subscription लेना चाहता है, चाहे प्लस हो चाहे Iconic, 30 नवंबर से पहले पहले आप subscription ले लीजिएगा। ये कोड TCH10 डाल करके subscription लेने की लिंक और ये कोड TCH10 दोनों डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, जाकर के फटाफट subscription ले लें। 30 नवंबर से पहले मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 30 नवंबर के बाद 1 दिसंबर से Unacademy की जो प्राइस है उसमें इंक्रीजमेंट किया जा रहा है, ठीक है, आपके प्राइस बढ़ाए जा रहे हैं। तो जिन भी बच्चों को लेना है 30 नवंबर से पहले पहले ले लें। मैंने व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिएगा। तो जिन भी बच्चों को लेना है इस कोड TCH10 डाल करके ले सकते हैं। और नेक्स्ट संडे 28 नवंबर सुबह 11 बजे एक कॉम्बैट है Unacademy की तरफ से, इसमें आपको ढेर सारे अमेजोन के वाउचर्स वगैरह जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपको कुछ 100% की स्कॉलरशिप वगैरह जीतने का भी मौका मिलेगा। 28 क्वेश्चन 45 मिनट में करने होते हैं, ठीक है। तो जिन भी बच्चों को मेगा कॉम्बैट में एनरोल करना हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी, आपको फ्री subscription भी मिल सकता है, ठीक है। और जिन भी बच्चों को subscription लेना है फटाफट से इस कोड के साथ ले लीजिएगा अभी। और कोई क्वेरी वगैरह हो या कोई फाइनेंशियल हेल्प मुझसे चाहते हो तो मेरे व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन दिया है, उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।